सिर्फ इस एक खाद को आप अपने पौधों को दे दीजिए, इसके बाद आपको अपने पौधों को कोई भी और खाद देने की ज़रूरत नहीं है। ये देखा जाए तो एक तरीके से आपके पौधे की हर आवश्यकता को पूरी करेगा। अगर पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं, उसकी ग्रोथ अच्छी नहीं हो रही है, जड़ें कमजोर हैं, तो सारी प्रॉब्लम का सिर्फ एक ही सॉल्यूशन है। तो ये कौन सी खाद है, इसे किस तरीके से तैयार किया है, चलिए तो वीडियो में बात कर लेते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? love for gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं आपको जो खाद के बारे में बताने वाली हूँ, उस खाद को देने से आपके पौधे की ग्रोथ भी बहुत अच्छी हो जाएगी और आपके plant में फ्लावरिंग भी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में होगी। तो plant की ग्रोथ में दो तीन समस्याएं आती हैं जिनकी प्रॉब्लम को ये सॉल्व करेगा। सबसे पहली प्रॉब्लम क्या आती है कि plant की अच्छे से ग्रोथ नहीं होती है। तो ग्रोथ अच्छी ना होना इसका सबसे बड़ा कारण होता है plant में नाइट्रोजन की कमी और या फिर plant को जितनी मात्रा में उसे धूप चाहिए वो धूप का ना मिलना। तो अगर आप अपने plant को अच्छे से ग्रोथ देना चाहते हैं तो जितनी धूप उसे चाहिए आप उसे दीजिए। उसके बाद उसे ऐसा fertilizer दीजिए जिसमें नाइट्रोजन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता हो। अगर पौधे में फूल नहीं आ रहे हैं, कलियां नहीं आ रही हैं, तो यहाँ पे जो समस्या है वो ये है कि हमारे पौधों में पोटेशियम की कमी है। जब पौधे में कलियां ना बने और फूल ना खिले तो जान लीजिए आपके पौधे में पोटेशियम की कमी है। पोटेशियम की कमी को पूरा करने के लिए ऐसे खाद दी जाती है जिसमें पोटेशियम ज़्यादा मात्रा में हो। और दूसरी चीज़, पौधे को पर्याप्त सनलाइट चाहिए, क्योंकि अगर उसे उचित सनलाइट नहीं मिलेगी तो वो कलियां नहीं बनाएगा। जैसे कि गुलाब के पौधे, गुड़हल के पौधे, इनको धूप चाहिए होती है। जो सर्दियों की जो धूप होती है वो आप इनको फुल सनलाइट दीजिए, और जो गर्मियों की धूप होती है उसमें आप इनको चार से पाँच घंटे की सनलाइट दे दीजिए। तीसरी जो चीज़ है वो है जड़ों का विकास ना होना। ये सबसे बड़ी कमी होती है, क्योंकि जब तक हमारे पौधों के नीचे की जड़ अच्छे से मजबूत नहीं होगी तब तक पौधों के ऊपर ये जो छोटी-छोटी ग्रोथ आप देख रहे हैं ये नहीं मिलेगी, और अगर होती भी है तो ये जल जाएगी या पनप नहीं पाएगी। इसका जो मेन कारण होता है वो होता है जड़ों का कमज़ोर होना। और अगर आप चाहते हैं कि पौधे की जड़ मजबूत रहे, खूब ज़्यादा फैले, तो इसके लिए आपको ऐसा खाद देना होगा जिसमें फास्फोरस अच्छी खासी मात्रा में हो, क्योंकि फास्फोरस से ही Plants की रूट अच्छे से डेवलप होती हैं, फूलों का साइज भी बहुत ही अच्छा खिल के आता है। तो इसके लिए सबसे पहले जो मैं आपको खाद दिखा रही हूँ ये है हमारी वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट में नाइट्रोजन भी होता है, पोटेशियम भी होता है और फास्फोरस भी होता है, लेकिन इसमें नाइट्रोजन ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है।
तो इसलिए इसे हम नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए अपने पौधों को देते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले जो खाद ली है वो है वर्मी कंपोस्ट। अगर आपके पास वर्मी कंपोस्ट नहीं है तो आप गोबर की खाद ले सकते हैं। अगर वो भी नहीं है तो आप लीफ कंपोस्ट ले सकते हैं। इसके बाद आपको क्या करना है, इसमें से चार चम्मच बड़े बड़े चार चम्मच आपको वर्मी कंपोस्ट के एक कंटेनर में रख लेने हैं। कोई भी डब्बा हो आपके पास जिसमें भी आप ये खाद बना सकें। थोड़ा गहरा लीजिएगा क्योंकि अभी हम इसमें कुछ पानी भी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे चार चम्मच बड़े बड़े वर्मी कंपोस्ट के ले लिए हैं। और उसके बाद अब मैं आपको एक खाद दिखाने जा रही हूँ जो कि मेरे पास वेस्ट पड़ा था, उसी से मैंने एक बहुत ही अच्छी खाद बनाई है। तो वो खाद क्या है, चलिए अब मैं उसको दिखाती हूँ। तो ये जो आप देख रहे हैं ये छिलके हैं कुछ फलों के। तो ये तीन तरह के फल के छिलके हैं। इससे रिलेटेड वीडियो मैंने अभी एक दो दिन पहले ही आप लोगों के साथ शेयर की थी। तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप इसको ज़रूर देखिएगा। ये बहुत ही अच्छा पानी बनके तैयार हुआ है। इसको कैसे कैसे मैंने तैयार किया है इससे रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड कर चुकी हूँ। तो आप चाहें तो मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं, नहीं तो मैं आई बटन पे लिंक लगा दूंगी, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं। तो जो भी पानी था वो सारा मैंने उस वर्मी कंपोस्ट में डाल दिया है, जो कि मैंने चार चम्मच वर्मी कंपोस्ट लिया था और उसमें लगभग एक लीटर पानी मैंने यहाँ पे वो छिलकों का पानी लिया है। तो मैंने यहाँ पे तीन फलों के छिलके इस्तेमाल किए थे। आप चाहें तो वीडियो को देख के सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। इसके बाद मैं क्या करूंगी कि इन छिलकों में वापस से पानी डाल दूंगी और दो दिन तक इसको फिर से ऐसे ही छोड़ दूंगी ढक के शेडी एरिया में, और ये फिर से मेरा खाद बनके तैयार हो जाएगा पौधों को देने के लिए। तो चलिए इसमें मैंने पानी डाल दिया है। अब मैं इसको थोड़ा सा अच्छे से भिगा के और साइड कर लेती हूँ। और अब जो हमने वर्मी कंपोस्ट वाला पानी तैयार किया है, चलिए इस पे आते हैं। तो इसमें मैंने वो छिलके का पानी लिया है और वर्मी कंपोस्ट लिया है। इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और मिक्स करने के बाद अब मैंने इसको 24 घंटे के लिए रख दिया है। अब मैं आपको 24 घंटे बाद के रिजल्ट दिखा रही हूँ। तो ये 24 घंटे हो गए हैं इसे भीगे हुए और अब इसे हम खाद की तरह इस्तेमाल करेंगे। 24 घंटे के लिए इसको ज़रूर भिगाइएगा। आप चाहें तो दो से तीन दिन के लिए भी भिगा सकते हैं। आप यकीन मानिएगा ये खाद इस समय इतनी बढ़िया बनके तैयार हुई है ना कि चाहे कितनी भी रुकी हुई पौधे की ग्रोथ होगी, ये बहुत ही अच्छे से पौधे का विकास करेगी। पौधों में बहुत ज़्यादा मात्रा में फूल आएंगे और आपके पौधों में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही होगी, ग्रोथ में कोई समस्या होगी तो वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो अब इसे देना किस तरीके से है, तो इसको plant में देने से पहले मैंने यहाँ पे कुछ बूंदें एक फर्टिलाइज़र की और इस्तेमाल की हैं। तो वो क्या है, चलिए वो भी मैं आपको बताती हूँ।
तो उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है सी वीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र। अगर आपके पास सी वीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र नहीं है तो आप यहाँ पे जाइम भी डाल सकते हैं, वो भी ऐसे ही काम करेगा जैसे सी वीड करता है। सी वीड में बहुत सारे माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं और ये हमारे plant को एकदम हेल्दी बनाए रखता है। यहाँ तक कि जो सीडलिंग्स वगैरह होती हैं उनमें भी आप इसे डाल सकते हैं, बहुत ही अच्छा फर्टिलाइज़र ये होता है। तो अब जो हमारी खाद है वो हमने आधी बना ली है। अब इसे देना कैसे है, तो इसको हमें डाइल्यूट करना होगा। जो खाद हमारी बनके तैयार हुई है हम डायरेक्ट इसको इसी तरीके से पौधों में नहीं देंगे। तो मैं कितना ले रही हूँ इसको आप ध्यान से देखिएगा और आपको भी इसी तरीके से सारे स्टेप्स को फॉलो करना है। तो ये जो आप देख रहे हैं ये एक गिलास खाद है और ये एक गिलास खाद आप कम से कम छः से सात पौधों में दे सकते हैं। तो इसको तैयार कैसे करना है, तो एक गिलास पानी लेना है ये खाद वाला, उसको एक मग में या एक गहरे बर्तन में डाल दीजिए। उसके बाद जैसे एक गिलास ये खाद है तो यहाँ पे हमें पाँच गिलास पानी लेना है, मतलब जितनी भी हमारी खाद होगी उसका पाँच गुना हमें पानी लेना है। तो मैंने एक गिलास यहाँ पे खाद ली है और इसमें पाँच गिलास अलग से मैंने पानी मिक्स किया है और उसके बाद अब ये खाद हमारी पौधों को देने के लिए तैयार हो गई है। जो हमारा खाद अभी बचा है उसको भी मैं यूज़ कर लूँगी, लेकिन अगर आपके पास जैसे खाद बच जाती है तो आप इसे दो से तीन दिन तक स्टोर करके रख सकते हैं और अपने पौधों को दे सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। लेकिन जितना भी आप इसको स्टोर करेंगे जितने दिन के लिए, फिर आपको उतना पानी उसमें एक्स्ट्रा डालना होगा। तो जैसे कि मैंने एक दिन भिगाया था तो मैंने पाँच गुना पानी डाला और अगर आप दो दिन भिगाते हैं तो फिर आपको दस गुना पानी डालना होगा। बस आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। तीन से चार दिन तक आप इस पानी को स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। और अब मैं इसको अपने पौधों में आपको डाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मेरी छोटी छोटी सी सीडलिंग्स हैं, तो मैंने इसी में ही इस पानी को दे दिया है और ये हमारे पौधे की ग्रोथ ना बहुत ही तेज़ी से करेगा। आप इसको इस्तेमाल करके देखिएगा, आपके पौधे की जो ग्रोथ होती है ना वो बहुत ही फास्ट हो जाएगी। और सबसे अच्छी बात क्या है कि ये हंड्रेड परसेंट ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हैं, तो इससे हमारे पौधों में कोई भी समस्या नहीं आएगी। जैसे जो हमारे पौधे की मिट्टी है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छी बन जाएगी, इस गुनी हो जाएगी मिट्टी, क्योंकि हम केमिकल नहीं ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र दे रहे हैं। और जितना ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र हम अपने पौधों को देते हैं हमारे पौधे की मिट्टी उतनी ही ज़्यादा अच्छी होती चली जाती है। तो आप इसे हर तरीके के पौधों को दे सकते हैं, चाहे वो इंडोर Plants हो, आउटडोर Plants हो, सब्जियों के हों, फलों के हों, फूलों के हों, हर तरीके के पौधों को आप ये खाद दे सकते हैं। ये खाद आप सर्दी, गर्मी, बरसात किसी भी मौसम में अपने पौधों को दीजिए, कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। पंद्रह दिन में एक बार इस खाद को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। पंद्रह से बीस दिन भी, लेकिन पंद्रह कम से कम पंद्रह दिन में दीजिएगा। पंद्रह दिन से पहले इसको दोबारा रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है।
और एक चीज़ और मैं बताऊँ कि आप जब खाद दें तो ठंडियों का मौसम है तो आप दिन में ही दे दें और गर्मियों का मौसम है तो फिर आप इसे रात को दें। तो सारी इन्फॉर्मेशन तो मैंने आपको बता दी है, लेकिन उसके बाद भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न लगती है या आपके दिमाग में कोई क्वेश्चन आता है तो आप मुझे कमेंट करिएगा, मैं आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई दूंगी। और कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और plant से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट्स के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।